हेलो दोस्तों welcome back to the channel with new video. So last वाले वीडियो में आप लोगों ने देखा कि हमने जो है इस bike पे जो है 500 किलोमीटर की ट्रिप किया, जो कि यरकाट था बैंगलोर से, तो अप एंड डाउन हम लोग किए ऑलमोस्ट क्लोज टू 500 किलोमीटर आप बोल सकते हो। बहुत ही बढ़िया सा ट्रिप था, अमेजिंग ट्रिप, अमेजिंग एक्सपीरियंस। तो इस वीडियो में जो है हम लोग शेयर करेंगे कि ये bike किसको लेना चाहिए, किसको नहीं लेना चाहिए, और प्राइस पॉइंट पे वैल्यू फॉर मनी है कि नहीं है, सारे के सारे इन्फॉर्मेशन इस वीडियो पे हम लोग शेयर करेंगे। दोस्तों मुझे बहुत अच्छी तरह से पता है कि आप लोगों में से बहुत सारे लोग जो बोलते हैं कि बोलो भाई ये bike जो है बहुत, इसकी प्राइसिंग जो है बहुत एक्सपेंसिव है, क्या ये bike वर्थ है वो प्राइस पॉइंट पे? To be honest simple answer अगर बताऊं तो या जी हाँ, इसकी प्राइस जो है एक्सपेंसिव है। खास करके जब ये bike लॉन्च हुआ था तब के डेट पे जो प्राइस पॉइंट था वो थोड़ा एक्सपेंसिव था। उसके बाद इस पर जो है almost I think one lakh और कुछ डिस्काउंट मिला। उसके बाद ये bike एक्चुअली उसके प्राइस पॉइंट पे अच्छी bike है। लेकिन आपको बता देता हूँ कि अगर आप इस bike से उम्मीद करते हो कि इसमें कुछ अच्छा हाई फाई फीचर्स रहेगा, जैसे K T M three ninety adventure ये सब पे मिलता है, इसमें कोई भी फीचर आपको नहीं मिलता है अदर देन ए बी एस। लेकिन what you get is a best of engine. आप चाहे कोई भी मोटरसाइकिल चला लो ये रेंज पे, एक्सेप्ट वर्सेस। देखो वर्सेस को इसके साथ हम लोग मैच नहीं कर सकते, उसका रीज़न ये कि Versys is a much more bigger bike, मतलब वो क्या है ना, वो हैवी आपको फील करवाता है, थोड़ा टॉप हैवी लगता है। फॉर एग्जांपल आपको देखा बोल देता हूँ एक चीज़ कि ये bike को मैं ना कहीं पे भी यू टर्न कर सकता हूँ, इवन दो इसकी सीट हाइट टॉल है, still I can U turn very easily. मुझे कहीं पे डर नहीं लगता है, कुछ नहीं लगता है। बट वर्सेस पे मुझे डर लगता था because वो बहुत टॉप हैवी है, आपको फील करवाता है कि वो बहुत हैवी bike है। ये इसमें आपको वेट बिल्कुल पता ही नहीं चलता। ये सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है इस मोटरसाइकिल की। सेकंड पॉजिटिव पॉइंट जो है ये है कि इसकी इंजन, इसकी इंजन मुझे बहुत अच्छा लगा। ये इंजन जो है आपको सिटी में चलाने के लिए बहुत मज़ेदार लगेगा, हाईवे पे भी बहुत मज़ा लगेगा। अगर आप वाइब्रेशंस की पूछ रहे हो तो इसमें जो है आपको 120 तक कोई वाइब्रेशन नहीं आता, 120 के बाद इसमें वाइब्रेशंस आता है, यहाँ आता है, फुट पेग्स पे आता है, हैंडल बार। ओवरऑल आपको बताता हूँ कि यार 120 के बाद जो है वाइब्रेशंस आपको फील होता है। पर मोस्ट ऑफ द केसेस हम लोगों के साथ ये होता है कि हम लोग जो है 120 के अंदर ही चलाते हैं, because आजकल कहाँ कितना तेज़ चलाओगे। और सीसी के हिसाब से अगर आप देखोगे तो 120 पे आप थ्रू आउट द डे इस पर ईजिली क्रूज़ कर सकते हो आराम से। एंड माइलेज आपको बहुत बढ़िया आता है इसमें। I believe about 30 की माइलेज तो एवरेज आ जाता है, मतलब 25 से 30 तो आराम से आ जाता है। सीट हाइट की अगर हम लोग बात करेंगे तो इसमें ना 835 या 830 की सीट हाइट है। लेकिन आपको ये बता दूं, जैसे आप इस पर बैठते हो तो 10-15 एम एम जो है कम हो जाता है because of the suspension sag. तो जैसे आप बैठते हो थोड़ा सा हाइट लो हो जाता है। आपको इस bike पे बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस आएगा, इवन if आप अगर मेरे हाइट का हो, मेरा हाइट फाइव थ्री फाइव फोर के अंदर है। उसका रीज़न ये है कि ये थोड़ी सी नैरो bike है। अगर आप देखोगे overall profile of the bike is narrow, it's not a wider bike. Wider bike में आपको थोड़ा दिक्कत होता है, लेकिन ये नैरो bike है इसलिए आपको चलाने में थोड़ा ईजी डेफिनेटली होता है। अगर आपकी हाइट 5.4 से ऊपर है तब तो आप ईजिली, आपके लिए केक वॉक बन जाएगा ये bike. ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात करेंगे, बहुत ज़्यादा दिखता नहीं है, लेकिन ट्रस्ट मी मैंने जहाँ जहाँ चलाया कहीं पे भी कहीं पे भी हिट नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। तो डिसेंट इनफ ग्राउंड क्लियरेंस, कोई प्रॉब्लम नहीं है। टायर की प्रोफाइलिंग अगर आप देखोगे तो ये मोस्टली वही सेवेंटी थर्टी की टायर्स है, आ, मतलब seventy percent highway and thirty percent off road आप इस पर कर सकते हो। And it's a good tyre, I mean highway पे भी अच्छा लगता है, रोड ग्रिप अच्छा है, Braking capabilities are good off road mild off road आप इस पर कर सकते हो। खास करके आप ट्रेल्स में ये डेफिनेटली लेके जा सकते हो। इसके सबसे बड़े प्लस पॉइंट जो है, जैसे मैंने आपको बताया, वो है वेट ठीक है वेट की वजह से इस पर ये एडवांटेज बन जाता है। बट जैसे मैंने आपको बताया, इसमें कोई फीचर्स नहीं आता है only A B S and that too not switchable तो ऑफ नहीं कर सकते हो। तो ये गाड़ी जो है, ये बाइक जो है actually it is more focus towards highway run you can do like trail trail rides and also basically आपको बता देता हूँ, जैसे जो सारी चीज़ें आप K T M three ninety adventure पे कर सकते हो एग्जैक्टली वो चीज़ें इस पर कर सकते हो। लेकिन डिफरेंस क्या है पता है? पावर फिगर्स वगैरह सब भूल जाओ। क्या होता है ना, जो स्मूथनेस है ये पावर डिलीवर करता है, इसमें जो जो लो एंड टॉर्क इसमें आता है it is entirely different बहुत सारे लोग शायद बोलेंगे, बोले भैया अगर थ्री नाइन्टी एडवेंचर लेंगे यार हाफ दी कॉस्ट में आ जाएगा। हाफ तो नहीं मतलब सिक्सटी परसेंट कॉस्ट पे आ जाएगा एंड उसमें इतना सारे फीचर्स एंड ऑल देखो ये बोलने के लिए सब सही है अनलेस अनटिल मेरे दोस्त ने भी मुझे वही बोला कि अरे बुल्लू भाई फिर मैं थ्री नाइन्टी एडवेंचर ना ले लूँ, इसको क्यों लूँ? जब तक आप ये मोटरसाइकिल को चलाओगे ना you will never understand कि मैं क्या कहना चाहता हूँ आपको। इसमें जो कंफर्ट आपको आता है, इसमें जो स्मूथनेस आपको आता है, इसमें एक प्रीमियम फैक्टर है। मतलब जैसे आप इसको चलाते हो रेव करते हो ना, आपको एक प्रीमियम सा फीलिंग देता है ये मोटरसाइकिल। वो डेफिनेटली के नहीं देगा। के में आपको वो वो अजीब सा एक वाइब्रेशन फील होगा, वो अजीब सा लगेगा कि सब सस्ते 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 पार्ट जैसे लगाए वैसे ही। मतलब इसके कंपेरिजन में बोल रहा हूँ, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि थ्री नाइन्टी एडवेंचर एक खरा बाइक है। जब आप उसको इसके साथ कंपेयर करते हो you will definitely feel कि यार this is like a premium motorcycle तो वो है बात, वो फील करवाता है, वो इंजन की ग्रंट से आपको फील आता है, वो एग्जॉस्ट की नोट से आता है, हर हर चीज़ जो है आपको ना क्वालिटी की फील दिलाता है। एंड जैसे मैंने आपको बताया कि इसमें जो है ट्विन सिलेंडर इंजन है तो ट्विन सिलेंडर होने से क्या होता है, थोड़ा स्मूथनेस बेटर हो जाता है। एंड इसकी low end torque any day is better than the K T M three ninety adventure K T M three ninety adventure पे जो है बहुत ज़्यादा स्टॉल हो जाता है। इसको अगर आप देखोगे, मेरे साथ तो अभी तक एक बार भी स्टॉल नहीं हुआ है। रॉन्ग गियर्स में भी आप चलाते हो तब भी ये गाड़ी खींच लेता है। सस्पेंशन की क्वालिटी अमेजिंग है, इतना कंफर्टेबल सस्पेंशन मैंने आज तक नहीं देखा ये सेगमेंट की बाइक में। बहुत अच्छी सस्पेंशन है, कोई हाई फंडा सस्पेंशन नहीं है, बहुत बेसिक सा सस्पेंशन सेटअप है, लेकिन इट्स रियली गुड. एक बड़ा ऐसा चीज़ मुझे जो ये बाइक के बारे में लगा है वो है फ्यूल टैंक रेंज। जी हाँ दोस्तों, तो अगर आप देखोगे तो हमने जो है टैंक फुल किया था एंड करने के बाद ऑलमोस्ट जो है मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ गया ये। सो, अगर आप देखो तो इसमें 437 किलोमीटर चल चुका है, जो कि वन फुल टैंक पे हुआ है। रीसेट किया था मैंने एक्चुअली 20 किलोमीटर के बाद जब फिर रिफ्यूल किया उसके बाद। तो आप ये सोच सकते हो कि 450 किलोमीटर इसमें जो है फुल टैंक रेंज मुझे मिल गया है, जो कि बहुत बढ़िया नंबर है। I don't know आप देख सकते हो कि नहीं यहाँ पे 437 प्लस 20 किलोमीटर, सो 457 किलोमीटर्स। अगर दोस्तों इस इसकी सबसे बड़ी प्लस पॉइंट आप मुझे पूछोगे तो वो है comfort of the motorcycle, both pillion and rider. आपको एक हकीकत बताता हूँ तो अभी तक after I sold my Dominar and then Interceptor, उसके बाद से कभी भी मेरी वाइफ जो है मेरे बड़े बाइक्स में बैठी नहीं। I mean gold wing पे बैठती है, लेकिन गोल्ड विंग पे तो बहुत ज़्यादा लंबा ट्रिप्स नहीं हो पाता है, थोड़ा इम्प्रैक्टिकल है क्योंकि ग्राउंड क्लियरेंस से सब कम है।
सो, इस bike पे the first day she sat on this bike she was very comfortable she said it's very easy to sit on this motorcycle क्या होता है ना, जैसे अफ्रीका ट्विन ये सब पे क्या होता था वर्सेस पे भी होता था कि ये सीट ना इतना ऊँचा हो जाता था पीछे वाला सीट कि यार पिलियन को ना डर सा लगता है बैठने में। लगता है कि यार बहुत ऊँचा bike है, कहीं गिरा विरा ना दे, कहीं मैं गिर विर जाऊँ, कहीं उतरने चढ़ने में भी बहुत दिक्कत होता है। इसमें ना it's like a ordinary bike you can simply sit that is very easy and then seat की क्वालिटी अगर बात करेंगे विड्थ अच्छा है कुशन की क्वालिटी बहुत अच्छा है, ये सीट तो बहुत अच्छा है। मैंने 500 किलोमीटर पूरा चलाया, दिन भर चलाया मतलब ट्रैफिक में चलाया घाट्स में चलाया हाईवे पे चलाया। कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आराम से इस पे जो है आप हज़ारों किलोमीटर दिन का चला सकते हो। ये bike मैं आपको बताता हूँ ना, ये हज़ार किलोमीटर आप दिन का चला सकते हो एंड कोई स्ट्रेस आपको फील नहीं होगा। हैंडल बार की पोस्चर बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया कंफर्टेबल फील करवाता है। पूरा कंफर्ट को बहुत अच्छी तरह से इसको आ, मतलब जो है केयर लिया गया है। एंड वन मोर थिंग आपको बताता हूँ, टैंक की कैपेसिटी बहुत बढ़िया है, सत्रह लीटर की टैंक मिलता है। ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है इस मोटरसाइकिल के साथ। जैसे मैं आपको टैंक की रेंज भी दिखा रहा था, तो range is also good, about 450 kilometre easily you can do on a full tank. तो टूरिंग एस्पेक्ट पे बेस्ट है ये bike. सो टूरिंग के एस्पेक्ट पे और कुछ अगर बताएँ तो जैसे मैंने आपको बताया 120 पे आप इजीली आराम से through out the day cruise कर सकते हो। ब्रेकिंग अच्छा है, पिकअप अच्छा है, स्मूथली चलता रहता है, टैंक रेंज अच्छा है, मेटल टैंक है, 100% मेटल टैंक। तो इसमें क्या होता है ना, आप इस पर टैंक बैग लगा सकते हो, अगर आपको लगेज कैरी करना है तो टैंक बैग लगा सकते हो। यहाँ पे देखो ग्रैब रेल भी बहुत बढ़िया से दिया है, तो अगर आप कोई लगेज पीछे टाई करना चाहते हैं वो भी बहुत ईजिली इसको टाई कर सकते हो, यहाँ पे यहाँ पे टाई कर सकते हो, तो लगेज के लिए कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। इसमें आपको एक्स्ट्रा फ्यूल कैरी करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि इसकी टैंक रेंज अच्छी है। अगर आप इस bike को लेकर लद्दाख जाओगे तो आराम से हर हर्डल्स जो है बहुत ईजिली क्रॉस कर लोगे, क्योंकि लो एंड टॉर्क इसकी अच्छी है, ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी अच्छा है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाला है। सो टूरिंग पर्सपेक्ट पे अगर आप देखोगे बहुत अच्छा है। विंडशील्ड की अगर बात करेंगे तो इसमें जो मैक्सिमम जो मेरे हाइट का अगर आप बात करोगे तो इसमें जो है मैक्सिमम आपको पूरा का पूरा जो विंड प्रोटेक्ट कर देता है। ये थोड़ा सा गंदा आपको दिख रहा है ऑब्वियसली because मैं राइड करने के बाद ही वीडियो बना रहा हूँ, नहीं तो पूरा चकाचक था शोरूम से जब लाया। ठीक है ना यार, एडवेंचर bike जो है एडवेंचर स्टाइल में दिखना चाहिए, राइट? तो वो है बात। एडजस्टेबल ब्रेक लीवर है, क्लच वाला पता नहीं क्यों एडजस्टेबल नहीं दिया गया है, लेकिन ब्रेक जो है एडजस्टेबल है, सो उसमें भी आपको अच्छा आपके हाथ के हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। फीचर्स बहुत बेसिक है। I strongly wish की इसकी डैशबोर्ड जो है थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग होता है। Is a very very basic dashboard, लेकिन बात यह है कि ये सारे के सारे काम कर देता है। एक सेकेंड, हाँ, तो अगर आप अब इसमें देखो ये एक प्रॉब्लम है कि दिन में अगर आप धूप में देखते हो थोड़े से आपको दिक्कत होता है, जो आपको जैसे इसमें रिफ्लेक्शन दिखता है ये एक्चुअली रियल में भी दिखता है, इवन दो यहाँ पे एक शेड है फिर भी थोड़ा होता है। लेकिन आपको बता देता हूँ इसमें देखो टैकोमीटर, ये जो है टैकोमीटर है, और ये जो है आपका गियर शिफ्ट इंडिकेटर है, यहाँ पे फ्यूल गॉज है, इसमें फ्यूल भरना है अभी, स्पीडो है, ओडोमीटर है, बहुत सारे फीचर्स है। सो, जो जो बेसिक फीचर्स आपको चाहिए सारे के सारे फीचर्स इसमें दिख जाता है। मिरर्स इसकी बहुत अच्छी है और कोई भी वाइब्रेशन नहीं है, आप जितना भी स्पीड चलाओ मिरर्स पे उतना वाइब्रेशन नहीं होता है, विजिबिलिटी बहुत क्लियर है, अच्छी क्वालिटी की मिरर है। एंड ये सबकी फिट एंड फिनिश ना ओवरऑल अगर आप देखोगे तो आपको फील करवाता है कि क्वालिटी मोटरसाइकिल आप चलाते हो।
इस मोटरसाइकिल के साथ एक एडवांटेज ये भी है कि आप इसे जो है रेगुलर आपके सिटी कम्यूट्स के लिए भी यूज़ कर सकते हो। मान लो कि आप रेगुलरली जो है सिटी पे ऑफिस जाते हो, जो भी करते हो, तो वो सब के लिए भी this can be your regular ride motorcycle. मतलब आपको दो दो मोटरसाइकिल रखने की ज़रूरत नहीं। बहुत सारे लोगों के साथ ये होता है कि एक बड़ा बाइक रखते हैं, एक छोटा बाइक रखते हैं सिटी के लिए, बड़ा रखते हैं ट्रिप्स के लिए। This can act like the only one motorcycle that can be in your garage and which can literally do anything. आप इसको सिटी पे चला सकते हो, आप इसको हाईवे पे अच्छे अच्छे खासे स्पीड पे क्रूज़ कर सकते हो, आप इसको ऑफ रोड भी लेके जा सकते हो। I mean hard core off road नहीं, लेकिन एटलीस्ट जो ट्रेल राइड्स होता है, जो फन राइड्स होता है, that all you can do on this motorcycle. So definitely उस हिसाब से अगर देखोगे, this is really a very practical motorcycle. तो दोस्तों आप बात करते हैं कि यार किसको लेना चाहिए मोटरसाइकिल। पहली बात मैं आपको बताता हूँ कि मुझे लेनी है कि नहीं है। ट्रस्ट मी दोस्तों, इतने सालों तक जो है भारी भारी मोटरसाइकिल चलाने के बाद ना, जब मैंने इसको चलाया तो मेरा एक इंप्रेशन बदल गया, मतलब बहुत अच्छा फील हुआ एक्चुअली। तो मुझे ये लगा कि यार ये जितने भी सारे बड़े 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 एडवेंचर बाइक्स हैं ना, ये तो देखने में अच्छा है, चलाने में भी अच्छा लगता है, सब कुछ सही है, लेकिन प्रैक्टिकली जब आप सोलो ट्रिप करना चाहते हो, जब आप अकेले सेल्फ डिपेंडेंट होकर ट्रिप करना चाहते हो, आपको किसी और के साथ ट्रैवल नहीं करना है, in that case this is going to be a much more practical bike than any other bigger bike. देखो बिगर बाइक में क्या होता है, एक तो बहुत हैवी होता है, दूसरा बहुत ज़्यादा गिज्मोज आजकल ऐड कर दिए हैं। जो जो कोई भी आप एडवेंचर बाइक बड़ा साइज़ का लोगो, इसमें क्या है ना, इतने सारे फीचर्स भर देते हैं, इतने सारे इलेक्ट्रॉनिक्स भर देते हैं। Don't you think that it's going to make your life complicated? अगर इन केस छोटा सा चीज़ भी कहीं गड़बड़ हुआ तो आपका ट्रिप खत्म, आपको जो है ट्रक पे चढ़ा के लाना पड़ेगा। इन that case अगर देखोगे तो because it is a very simple motorcycle, only A B S है, तो इसमें very less things can go wrong. मतलब बहुत कम चीज़ें वो है जो कि गलत हो सकता है इसमें। बहुत सिंपल है, राइट? सर्विस करना सिंपल है, मेंटेन करना इजी है, हर तरह से देखोगे तो सिंपल मोटरसाइकिल है, तो ये इसकी एडवांटेज बन जाती है। तो अगर मेरा बात आप पूछ रहे हो तो मैं ये प्लान किया हूँ कि इसकी जब नई वर्जन लॉन्च होगा तो मैं वो वर्जन लेने वाला हूँ। सो उसमें क्या क्या चेंजेस है मैं बता देता हूँ। एक तो इसमें जो है इन्वर्टेड सस्पेंशन, मतलब वो आ जाता है, अपसाइड डाउन सस्पेंशन आ जाता है, ट्विन डिस्क ब्रेक्स आ जाता है। I am not sure कि ये कॉम्बी ब्रेक के साथ आएगा कि नहीं, because gold wing अगर आप देखोगे तो कॉम्बी ब्रेक के साथ आता है, एंड पता नहीं इसमें होगा, इसमें नहीं होगा शायद मेरे ख्याल से, ये बजट पे शायद नहीं होगा, लेकिन जो भी हो ट्विन डिस्क आएगा तो ब्रेकिंग की कैपेबिलिटी भी बढ़ जाएगा और छोटे मोटे चीज़ें जो है इसमें बदला गया है। जो 120 पे वाइब्रेशंस होता है, I heard कि I have seen some videos इसमें बोलते हैं कि थोड़ा सा और रिफाइंड भी हो चुका है, मतलब माउंटिंग पॉइंट्स में कुछ तो किया गया है। खैर वो तो बाइक आने के बाद हम लोग बात करेंगे। But to be honest I am a very happy rider with this motorcycle. Actually इस मोटरसाइकिल से ज़्यादा किसी को चाहिए नहीं, इस मोटरसाइकिल से कम शायद आपको कम फील करवा सकता है मतलब हाईवे पे, बट इस मोटरसाइकिल से ज़्यादा तो डेफिनेटली ज़रूरत नहीं है। तो मैं तो क्लियरली सोच रहा हूँ कि I would actually buy the new version of this motorcycle, क्योंकि अभी तो इसकी और स्टॉक नहीं है, जो था सब कुछ बिक गया है, तो अभी कहीं पे भी आप इसको शायद खरीद नहीं सकते हो। मे भी आप आपके होंडा नियरेस्ट होंडा डीलर को पूछ सकते हो। दोस्तों अगर आपकी रिक्वायरमेंट ऐसा है जो मेरा है, उसके हिसाब से मैं बता बताता हूँ कि आपको एक सिंपल मोटरसाइकिल चाहिए एंड रिलायबल मोटरसाइकिल चाहिए, of course it's a Honda, एंड आपको सबसे बड़ी बात है कि आपको बहुत ज़्यादा हैवी मोटरसाइकिल नहीं चाहिए, आपको एक लाइट वेट 500-600 सीसी के अंदर अगर कोई मोटरसाइकिल चाहिए, I think this is going to be the best motorcycle. अब इसकी प्राइसिंग की अगर बात करेंगे तो I think, uh, जो जब ये लॉन्च हुआ था जो प्राइस था वो तो अच्छा नहीं था, लेकिन डिस्काउंट होने के बाद जो प्राइस पे मिल रहा है उस प्राइस पॉइंट पे तो डेफिनेटली अच्छी एक परचेस है। एंड उसी की वजह से शायद बहुत सारे मोटरसाइकिल, I think सारे के सारे मोटरसाइकिल जो इंडिया में था वो सेल हो गया डिस्काउंट होने के बाद। सो I strongly wish कि होंडा जब भी नई वर्जन इसकी अगर लॉन्च करती है तो वही प्राइस पॉइंट पे लॉन्च करे। That will be a welcoming factor for lot of new riders जो ever wanted to shift to Honda for an adventure motorcycle. एक ही एक नेगेटिव पॉइंट हो सकता है, that is the pricing, but otherwise अगर आप देखोगे तो ट्रस्ट मी इसकी कोई कंपटीशन है ही नहीं। हम इसे वर्सेस के साथ कंपेयर नहीं कर पाएंगे because जैसे मैंने आपको बताया नो डाउट कि वर्सेस में आपको ज़्यादा पावर मिल जाएगा एंड बिग बाइक के फील मिलेगा, बट जैसे मैंने बताया कि this is a much more easier motorcycle to ride than the Versys. तो जैसे मेरे जैसे लोग हैं जो ऑलरेडी बड़े बड़े मोटरसाइकिल चला चुके हैं और जो ड्रीम था बड़ा मोटरसाइकिल चलाने का वो ख़त्म हो चुका है, जो बोलते हैं ना वो एम्बिशन था या ड्रीम था वो फिर वो पागलपंती था, वो ऑलरेडी हो चुका है। So now I am looking forward for a practical motorcycle. So this is actually a much more practical motorcycle than any other motorcycle in this segment. Thank you so much guys for watching this video. अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो एक थम्स अप दे दीजिए, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर लीजिए। बहुत सिंपल सा वीडियो था, देखो डायरेक्टली मैंने कैमरा में मैंने अपना शक्ल भी नहीं दिखाया और आप लोगों को जो जो चाहिए वो सारे के सारे इन्फॉर्मेशन मैंने शेयर कर लिया। अगर इसके अलावा आपको कोई भी क्वेश्चन है with regards to this motorcycle, do let me know in the comment section of video, I will try to answer them.
दोस्तों हम सबको जो है एक स्ट्रेस फ्री लाइफ चाहिए, राइट? एक ऐसा दोस्त जो कि आपके सारे के सारे लॉन्ग ट्रिप को प्लान कर दे, आप बस जाओ और ट्रिप को एंजॉय करो। एक ऐसा बॉस जो आपको हमेशा सपोर्ट करता है, हमेशा आपके साथ खड़ा होता है जब भी आप मुसीबत में हो। एक ऐसी फ्रेंड्स और फैमिली जो कि आपको हमेशा आगे बढ़ने में हेल्प करते हैं, हमेशा आपकी मुश्किल घड़ी में जो है आपको मदद करते हैं आगे बढ़ने में। Doesn't this all make life a smoother experience? बिल्कुल इसी तरह से क्या हमारे इन्वेस्टमेंट के लिए भी कोई है जो कि हमारे इन्वेस्टमेंट्स को स्ट्रेस फ्री कर दे, जो कि हमारे पोर्टफोलियो को मैनेज करे एज पर मार्केट कंडीशंस, मतलब मार्केट की उतार या चढ़ाव के हिसाब से जो है हमारे इन्वेस्टमेंट को सही तरह से मैनेज करे ताकि हमें अपनी इन्वेस्टमेंट की जो है बेस्ट रिटर्न मिले without taking any stress of live market. Over and above potential to be tax efficient. जी हाँ दोस्तों, there is a scheme type in mutual fund presenting balanced advantage fund. आपका पैसा जो है इक्विटी या फिर डेट में जो है इन्वेस्ट होता है बेस्ड ऑन मार्केट कंडीशंस। आपको बस जो है आपकी एसआईपी इन्वेस्टमेंट करनी है and enjoy potential wealth creation. Balanced advantage fund जो है आजकल बहुत ज्यादा पॉपुलर हो रहा है। उसका रीजन ये है कि ये बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबल है, जिसमें आपका पैसा जो है इक्विटी या फिर डेट में इन्वेस्ट होता है based on a defined logic. Equity is for growth and generating capital returns. Debt instruments are to reduce overall risk and protect your hard earned money during a sharp market correction. दोस्तों सही इन्वेस्टमेंट वो होता है जो कि मार्केट कंडीशंस के हिसाब से मल्टीपल जगह पे जो है डिवाइड होकर इन्वेस्ट होता है and balanced advantage mutual fund does exactly that. ये एक ऐसी यूनिक मैकेनिज्म है जो कि इक्विटी और डेट में कंबाइनली इन्वेस्ट होता है बेस्ड ऑन मार्केट वैल्यूएशन। ये उन सब के लिए अच्छा है जो कि लॉन्ग टर्म में एक अच्छे रिटर्न्स की उम्मीद रखते हैं without taking any real stress of market ups and downs. दोस्तों, आपको हमेशा जो है आपकी इन्वेस्टमेंट एडवाइजर को जो है कंसल्ट करके ही इन्वेस्टमेंट डिसीजंस लेना चाहिए।
Mutual fund investments are subject to market risk. Read all scheme related documents carefully. Mutual fund निवेश बाजार जोखिमों की अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।
So that's all about it. Bye bye, take care guys.